हेलो एवरीवन, आज मैं बताऊंगी BA semester 5 history honours core paper 12 के क्वेश्चन के बारे में। तो क्वेश्चन में पूछा है Dr Sun Yat Sen Ki Uplabdhiyon Ka Vivaran Den। Doctor Sun Yat Sen को चीनी क्रांति का पिता कहा जाता है। उनका जन्म अठारह सौ छियासठ ईस्वी में दक्षिण चीन में हुआ था। उनके पिता साधारण किसान थे, लेकिन सन यात सेन अपनी योग्यता के कारण चीनी इतिहास के महान पुरुष बन गए। उच्च शिक्षा प्राप्त करने के उद्देश्य से वे चौदह वर्ष की उम्र में होनोलुलु चले गए, जहां उन्हें सर्वप्रथम पाश्चात्य विचारों से संपर्क हुआ। हांगकांग में रहकर बीए की परीक्षा पास की और वहीं के मेडिकल कॉलेज में वे भर्ती हो गए। डॉक्टर बनने के बाद भी वे देश के प्रति चिंतित रहे। स्वभाव से ही वे क्रांतिकारी थे और मंचू राजवंश का विनाश कर वे नवीन साम्राज्य की स्थापना करना चाहते थे। अतः वे चीन के एक क्रांतिकारी दल में शामिल हो गए। सर्वप्रथम अठारह सौ पंचानवे ईस्वी में मैंटन प्रांतीय सरकार के कार्यालयों पर अधिकार करने के लिए उन्होंने विद्रोह किया। यह उनका प्रथम क्रांतिकारी प्रयत्न था, लेकिन सरकार को इसकी सूचना मिल जाने के कारण विद्रोह असफल रहा। उनके बहुत से साथी पकड़े गए, जिन्हें मौत की सजा दी गई। Dr Sun Yat Sen किसी तरह बचकर जापान चले गए, लेकिन उनके दिल से मंचू राजवंश के विनाश की भावना नहीं गई। अपने उद्देश्यों की पूर्ति के लिए वे देश विदेश का भ्रमण करते रहे। अठारह सौ छियानवे ईस्वी में वे लंदन पहुंचे, लेकिन दुर्भाग्यवश पहचान लिए गए और चीनी दूतावास ने उन्हें कैद कर लिया। चीन लौटने पर उनकी मौत निश्चित थी, लेकिन वे किसी तरह भाग निकले। दो वर्षों तक उन्होंने यूरोप में रहकर राजनीतिक एवं सामाजिक सिद्धांतों का अध्ययन किया। उन्नीस सौ से उन्नीस सौ पाँच के बीच वे सुदूर पूर्व में घूमते रहे और क्रांतिकारी कार्यों का संगठन करते रहे। उन्नीस सौ पाँच में Dr Sun Yat Sen ने अपनी और क्रांतिकारी दलों को मिलाकर टुंग मेंग हुई नाम की पार्टी का निर्माण किया। इसी से पीछे के एम टी दल का उदय हुआ और आगे चलकर सारे चीन में इसका शासन फैल गया। अपनी क्रांतिकारी विचारों को फैलाने के लिए उसने समाचार पत्र निकाला। प्रथम अंक में ही Dr Sun Yat Sen ने तीन सिद्धांतों पर जोर दिया, जो आगे चलकर के एम टी के प्रमुख सिद्धांत बन गए। वे थे राष्ट्रीयता, लोकतंत्रीय शासन, आर्थिक विकास एवं समाजवाद। चीनी सैनिकों ने भी क्रांतिकारी सिद्धांतों का प्रचार किया। उन्नीस सौ सात से उन्नीस सौ आठ के बीच डॉक्टर सेन ने स्वयं छह सशस्त्र विद्रोहों का नेतृत्व किया, लेकिन क्रांतिकारियों को सफलता नहीं मिल सकी। Dr Sun Yat Sen की उपलब्धि। उन्नीस सौ ग्यारह ईस्वी में चीन की क्रांति में भी Dr Sun Yat Sen ने महत्वपूर्ण योगदान दिया। क्रांति के समय उसने ब्रिटिश विदेश मंत्री सर एडवर्ड से भेंट कर क्रांति में विदेशियों द्वारा हस्तक्षेप नहीं करने का वचन ले लिया। चीनी क्रांति की सफलता में उसकी यह महत्वपूर्ण then थी। क्रांतिकारियों ने नानकिंग को अपना केंद्र और डॉक्टर सन्यात सेन को चीनी रिपब्लिक का सामयिक राष्ट्रपति चुना। क्रांति के बाद भी इस समय चीन में दो सरकारें थीं, एक युआन शिकाई के नेतृत्व में पीकिंग की सरकार और दूसरी डॉक्टर सेन के नेतृत्व में नानकिंग की क्रांतिकारी रिपब्लिकन सरकार। लेकिन देश की एकता एवं स्वतंत्रता को ध्यान में रखकर डॉक्टर सेन ने राष्ट्रपति का पद युआन शिकाई को सौंप दिया। इस तरह देश की अखंडता स्थापित करने की दिशा में डॉक्टर सेन का यह महत्वपूर्ण त्याग था। लेकिन युआन शिकाई ने डॉक्टर सेन को दबाकर निरंकुश बनने की कोशिश की। कुछ ही वर्षों के बाद केएमटी अवैध घोषित कर दिया गया और उसके सदस्यों को पार्लियामेंट से निकाल दिया गया। लेकिन युआन शिकाई के अत्याचार के फलस्वरूप भी डॉक्टर सन्यात सेन ने देश प्रेम नहीं छोड़ा और केएमटी का कुशलता के साथ नेतृत्व किया। प्रथम विश्व युद्ध के काल में डॉक्टर सन्यात सेन मित्र राष्ट्र की ओर से उन्नीस सौ इक्कीस ईस्वी में डॉक्टर सेन केंद्र सरकार का राष्ट्रपति हो गया, लेकिन अव्यवस्था के कारण उसे एक वर्ष के भीतर शंघाई से भागना पड़ा। केएमटी के पुनर्संगठन एवं चीनी राष्ट्रीय आंदोलन बढ़ाने के लिए उसने विभिन्न उपाय किए। सर्वप्रथम उन्होंने पश्चिम राष्ट्रों से सहायता मांगी, लेकिन उसे निराश होना पड़ा। चीन के शासन में सबका स्वार्थ था, वे उसकी भलाई या बल वृद्धि नहीं चाहते थे। अतः डॉक्टर सेन अब रूस की ओर झुके। उन्नीस सौ तेईस ईस्वी में उसने स्वयं कहा था, We not look to the Western power, our faces are turned towards Russia. KMT के पुनर्संगठन में बोरोडिन एवं ब्लचर आदि रूसी सलाहकारों ने महत्वपूर्ण योगदान दिया। उन्होंने साम्यवादी दल के आधार पर केएमटी का पुनर्संगठन कर उसे अत्यंत शक्तिशाली बना दिया। देश की सैनिक शक्ति मजबूत बनाने के लिए एक नवीन सैनिक स्कूल खोला गया, जिसका प्रधान डॉक्टर सेन ने चंग काई शेक को बनाया। देश की भलाई को ध्यान में रखकर उसने पीकिंग सरकार से समझौता करने का प्रयास किया। वह चाहता था कि पीकिंग सरकार के साथ समझौता करके चीन में राष्ट्रीय एकता स्थापित की जाए। इसी प्रयत्न के दौरान उन्नीस सौ पच्चीस ईस्वी में उसकी मृत्यु हो गई। इस तरह आधुनिक चीन के इतिहास में डॉक्टर सेन का बहुत महत्वपूर्ण स्थान है। उसका चीन के इतिहास में वही स्थान है जो रूस में लेनिन का, भारत में महात्मा गांधी का और तुर्की में कमाल पाशा का। इतिहासकारों ने उनके कार्यों को ध्यान में रखकर उन्हें चीनी क्रांति का पिता कहा है। डॉक्टर सेन का आविर्भाव उस समय हुआ जब विशाल चीन विदेशियों के शोषण एवं मंचू राजवंश का दुर्बल शासन का शिकार बना हुआ था। उसने अपना सारा जीवन देश की सेवाओं में अर्पित कर दिया। मंचू राजवंश की समाप्ति एवं रिपब्लिकन सरकार की स्थापना में उसने सक्रिय भाग लिया। गुण के साथ साथ उसमें कुछ दोष भी थे। वह कोरा सिद्धांतवादी था। उसे न तो व्यवहारिक राजनीति का ज्ञान था, इसलिए वह सहयोगियों से पूरा पूरा लाभ नहीं उठा सका। दुर्भाग्यवश उसे अच्छा सहयोगी नहीं मिल सका, अतः जीवन काल में उसे मनोवांछित सफलता नहीं प्राप्त हो सकी। फिर भी उसने न केवल चीन के लिए बल्कि अन्य परतंत्र देश के लिए प्रदर्शक एवं प्रेरणा का कार्य किया। डॉक्टर सेन चीनी गणराज्य का पहला राष्ट्रपति चुना गया, लेकिन देश को गृह युद्ध से बचाने एवं उसकी एकता के लिए उसने युआन शिकाई को राष्ट्रपति का पद सौंप दिया। अनेक उपयुक्त कारणों के फलस्वरूप चीन में राष्ट्रीयता फैली और देश में सांस्कृतिक पुनर्जागरण हुआ। उसके आदर्श उसकी मृत्यु बाद और भी निखरे, यहाँ तक कि उसके विरोधियों ने भी उसके सिद्धांतों का आदर्श रूप में स्वीकार किया। आधुनिक एशिया के महानतम नेताओं में उसका नाम सदा अमर रहेगा। और आप लोग को वीडियो अच्छी लगी तो please like and subscribe my YouTube channel and share ज़रूर करें।